Welcome to PRATAP CLASSES। दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज हम फिर से current affairs revision की क्लास लेके आए हैं और जो भी विद्यार्थी राजस्थान पुलिस और ग्राम विकास अधिकारी के लिए अधिकारी की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Special हम current affairs Revision का जो वीडियो है हम डेली लेकर आते हैं ताकि उनका करंट एकदम ज़बरदस्त तैयार हो सके। तो हम इंडिया और राजस्थान में यह सब जो पीछे छः महीने का करंट है वो इस वीडियो में उपलब्ध करवाते रहेंगे, जैसे पुरस्कार, खेल परिदृश्य, योजनाएँ और जो भी पोर्टल संबंधी जो भी क्वेश्चन बनते हैं तो आपको डेली आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। और हमारे साथ इस वीडियो के साथ लगातार जुड़े रहिए और जो आपका जो करंट का क्वेश्चन है जो इस इससे बाहर है नहीं जाएगा। और साथ साथ ही एक खुशखबरी भी और है कि साथ ही ग्रुप डी की जो एग्जाम डेट है वो भी घोषित हो चुकी है। तो ग्रुप डी की एग्ज़ाम के लिए भी ये Special बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा, क्योंकि ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए भी जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा उनसे जो पीछे छः महीने का करंट है वही उसमें पूछा जाएगा। तो Special राजस्थान पुलिस और ग्राम विकास अधिकारी और जो भी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Special हम current affairs Revision की क्लास को जो वीडियो है हम डेली आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, आज लगभग मैंने खेल से संबंधित क्वेश्चन उठाए हैं। पीछे जो जो भी खेल हुए हैं, कौन से किसने स्वर्ण पदक जीता, किसने क्या कुछ किया, वो लगभग मैंने आज इस वीडियो में खेल परिदृश्य से संबंधित है क्वेश्चन डाले हैं। राजस्थान संबंधित संबंधित से है और इंडिया से भी संबंधित से है। तो इसमें आज का पहला क्वेश्चन है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में देवेंद्र झाझड़िया ने कौन सा पदक जीता है? टोक्यो पैरा ओलंपिक में देवेंद्र झाझड़िया ने कौन सा पदक जीता है? तो ये रजत पदक देवेंद्र झाझड़िया ने जीता है। तो चूरू जिले के रहने वाले हैं देवेंद्र झाझड़िया और ये भाला फेंक खेल से संबंधित हैं। किससे है? भाला फेंक खेल से संबंधित हैं, चूरू जिले के रहने वाले हैं। अभी टोक्यो पैरा ओलंपिक में देवेंद्र झाझड़िया ने रजत पदक जीता है और 2017 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न जो पुरस्कार वो भी मिल चुका है। राजीव गांधी पुरस्कार भी मिल चुका है 2017 में और इन्होंने अब रजत पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में सुंदर सिंह गुर्जर ने कौन सा पदक जीता है? टोक्यो पैरा ओलंपिक में सुंदर सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो इसने जीता है कांस्य पदक। सुंदर सिंह गुर्जर ने कांस्य पदक जीता है और ये है करौली जिले के हिंडौन शहर के रहने वाले हैं। ये कौन है? सुंदर सिंह गुर्जर करौली जिले के हिंडौन शहर के रहने वाले हैं। ये भी भाला फेंक खेल से संबंधित है। किससे? भाला फेंक खेल से संबंधित है और इन्हें 2019 में 2019 में अर्जुन पुरस्कार मिल चुका है। 2019 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार मिल चुका है। अब इन्होंने टोक्यो पैरा ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है। इतनी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में अवनी लेखरा ने निशानेबाज में कौन सा पदक जीता है? टोक्यो पैरा ओलंपिक में अवनी लेखरा ने निशानेबाज में कौन सा पदक जीता है? तो इसने स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है। तो ये तीनों ही जो मैंने शुरुआत में ये तीनों क्वेश्चन बताए हैं, ये आपके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि राजस्थान के एग्जाम के लिए पूछे जा सकते हैं। तो टोक्यो पैरा ओलंपिक में अवनी लेखरा ने निशानेबाज में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। तो ये अवनी लेखरा है वो जयपुर के रहने वाली है और किस खेल से संबंधित है? निशानेबाज से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा के लिए केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है? राजस्थानी भाषा के लिए केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये भंवर सिंह सामोर को दिया गया है। केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार भंवर सिंह सामोर को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किताब किताब कौन सी है ये? Mock in a Murk, mock in a Murk का विमोचन किया है। यह पुस्तक किसके द्वारा रचित है? मॉक इन ए मर्क का अभी विमोचन हुआ है और यह पुस्तक किसकी है? यह है डॉक्टर अशोक पनगड़िया की। किसके है? डॉक्टर अशोक पनगड़िया की पुस्तक है मॉक इन ए मर्क का विमोचन अशोक पनगड़िया ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़ के मेजर यशोवर्धन भाटी को वीरता के लिए कौन सा सम्मान दिया गया है? चित्तौड़ के मेजर यशोवर्धन भाटी को वीरता के लिए कौन सा सम्मान दिया गया है? अभी इनको सेना मेडल का जो सम्मान दिया गया है। कौन सा वीरता के लिए कौन सा सम्मान दिया गया है? सेना मेडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन किया जा रहा है? वर्तमान में राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन किया जा रहा है? तो ये है जोधपुर में। सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन एक नंबर पे जोधपुर है और दो नंबर पे है जैसलमेर। अभी टॉप पे जोधपुर चल रहा है सौर ऊर्जा के उत्पादन में और दो, दो नंबर पे है जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहत्तरवें वन महोत्सव की शुरुआत के साथ साथ घर घर औषधि योजना का शुभारंभ कब से हुआ है? बहत्तरवें वन महोत्सव की शुरुआत के के साथ साथ घर घर औषधि योजना का शुभारंभ कब हुआ है? तो ये एक अगस्त 2021 को। कब हुआ है? एक अगस्त 2021 को वन महोत्सव की शुरुआत के साथ साथ घर घर औषधि योजना का शुभारंभ भी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना की शुरुआत कब से हुई है? प्रदेश में राजस्थान सरकार स्वास्थ्य की योजना कब से हुई है? तो ये एक जुलाई 2021 से। कब से हुई है? एक जुलाई 2021 से राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना की शुरुआत हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके पास लगे Bell icon के घंटे को दबाइए ताकि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक करना अच्छा लगे तो कमेंट करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और जो PDF है वो हमारे टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च करके वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना शुरू की है? अब मैंने इसमें इंडिया और करंट का जी जो करंट है वो दोनों इसमें डेली आपको मिक्स जो पीछे का छः महीने का वो मिक्स इसमें मिलता रहेगा। अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना की शुरुआत की है? तो उत्तराखंड सरकार ने। उत्तराखंड सरकार ने वात्सल्य योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? हाल ही में पीवी सिंधु ने टोक्यो, टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। और पीवी, पीवी सिंधु है जो बैडमिंटन खिलाड़ी है। कौन सी है? बैडमिंटन खिलाड़ी है। तो जितने भी ये खेल से संबंधित जो क्वेश्चन है जो टोक्यो पैरा ओलंपिक से है उनसे ये सभी आपको पता होना चाहिए। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस देश ने डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 जीता है? हाल ही में किस देश ने डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 जीता है? तो ये है रूस ने। रूस ने डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फिक्की ने किसे अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? हाल ही में फिक्की ने किसे अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ये है संजीव मेहता को। संजीव मेहता को फिक्की ने अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है, तो इसका आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2021 कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप संकेत महादेव ने कौन सा पदक जीता है? हाल ही में 2021 कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप संकेत महादेव ने कौन सा पदक जीता है? तो इसने गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है। Commonwealth senior championship Sanket Mahadev ने स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? हाल ही में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? तो ये दामोदर मावजो को और नीलमणि फूकन जूनियर को, इन दोनों को ही क्या है ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। दामोदर को इनको मिला है 2021 का ज्ञानपीठ पुरस्कार और इनको मिला है 2000 नीलमणि फूकन जूनियर को मिला है 2020 का और दामोदर मावजो को मिला है 2021 का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे ज़्यादा डाउनलोड किए जाने वाला ऐप कौन सा बना है? दुनिया का सबसे ज़्यादा डाउनलोड किए जाने वाला ऐप कौन सा बना है? तो ये है टिकटॉक। कौन सा है? टिकटॉक है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा डाउनलोड किए जाने वाला ऐप बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डिजिटल मोनोग्राफ का अनावरण किया है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डिजिटल मोनोग्राफ का अनावरण किया है? तो यह है राजस्थान ने। राजस्थान ने डिजिटल मोनोग्राफ का अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने किस दिन को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? हाल ही में भारतीय एथलेटिक्स ने महासंघ ने किस दिन को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो ये है सात अगस्त को। अब है सात अगस्त को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है एथलेटिक्स महासंघ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने हर हित स्टोर योजना शुरू की है? हर हित स्टोर योजना शुरू की है किस राज्य सरकार ने? तो ये हरियाणा सरकार ने। हरियाणा सरकार ने हर हित स्टोर योजना की शुरुआत की है। यह योजना आपको सारी याद होनी चाहिए किस राज्य ने कौन सी योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मुक्केबाज रोहित चमोली ने एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? हाल ही में भारतीय मुक्केबाज रोहित चमोली ने एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो ये तो ये स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा स्वर्ण पदक जीता है? भारतीय मुक्केबाज रोहित चमोली ने एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेल्जियल बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता है? हाल ही में बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये है मैक्स वर्स्टपन। कौन है? मैक्स वर्स्टपन। हाल ही में इन्होंने बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच सितंबर को राजस्थान के किन दो शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? पाँच सितंबर को राजस्थान के किन दो शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो एक तो दीपक जोशी और जय सिंह को, इन दोनों को पाँच सितंबर को राजस्थान के दो शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाएगा, दीपक जोशी और वह जय सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस भारतीय का नाम बताइए जिसने अपने पर्यावरण संगठन फैमिली फॉरेस्ट्री के लिए प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लैंड फॉर लाइफ अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। तो उस भारतीय का नाम बताना है जिसने अपने पर्यावरण संगठन फैमिली फॉरेस्ट्री के लिए संयुक्त राष्ट्र land for award life award 2021 से सम्मानित किया गया है। तो ये है श्याम सुंदर ज्याणी को। किसको? श्याम सुंदर ज्याणी को अपने पर्यावरण संगठन फैमिली फॉरेस्ट्री के लिए संयुक्त राष्ट्र लैंड फॉर लाइफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा, इसमें कितने खेल शामिल है? राजस्थान में ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा, इसमें कितने खेल शामिल है? तो इसमें छः खेल है जो शामिल है। पहले चार थे और इसके बाद में दो और जोड़ दिए गए, तो, तो ये छः छः खेल कौन कौन से हैं? एक तो आता है इसमें कबड्डी, उसके बाद में आता है खो खो, उसके बाद में आता है टेनिस, कबड्डी, खो खो, टेनिस, एक आता है हॉकी, हॉकी के बाद में आता है वॉलीबॉल, एक आ गया वॉलीबॉल और एक आ गया शूटिंग। कौन सा आ गया? शूटिंग। तो ये छह खेल हैं, एक कबड्डी, खो खो, टेनिस और वॉलीबॉल, हॉकी, उसके बाद में आता है शूटिंग। तो ये छह खेल हैं, पहले चार थे, अब दो को और इसमें शामिल कर दिया, तो छह खेल हैं जो ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा, इसमें छह खेल हो गए शामिल। आज का अंतिम क्वेश्चन है, तीरंदाजी की वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में भारत में गोल्डन हैट्रिक लगाई, उसमें राजस्थान की कौन सी तीरंदाज तीरंदाज खिलाड़ी शामिल थी? तीरंदाजी की वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में भारत में गोल्डन हैट्रिक लगाई, उसमें राजस्थान की कौन सी तीरंदाज खिलाड़ी शामिल थी? तो ये थी प्रिया गुज्जर। कौन है? प्रिया गुज्जर थी जो तीरंदाजी की वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में भारत में गोल्डन हैट्रिक लगाई और ये राजस्थान की प्रिया गुर्जर तो तीरंदाज खिलाड़ी थी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, और हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना। तो हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि लगातार हम इस जो पीछे का करंट है उसका रिवीजन आपको देते रहेंगे, जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा करंट है तैयार हो सके। इसमें ज़्यादा खेल परिदृश्य के हम क्वेश्चन लेके आएंगे, क्योंकि लगभग हर एग्जाम में खेल परिदृश्य से संबंधित क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो लगातार हमारे इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए। और ग्रुप डी की जो एग्जाम डेट है वो तेईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस, तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस से इसका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। तो इसके लिए भी हम जो ये करंट रिवीजन है ये डेली आपको मिलता रहेगा, जिससे आपका करंट है और भी तैयार हो सके। तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind, Jai Bharat.